हेलो एवरीवन, आज है 20 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Muthoot Finance के बारे में। देखिए, एक हज़ार रुपए के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। इनके जून क्वार्टर के जो रिजल्ट्स थे वो काफ़ी ख़राब आए थे, जिसकी वजह से एक झटके में हमें गिरावट तो देखने को मिली, लेकिन अगर आप देखने की कोशिश करें तो हज़ार रुपए के आसपास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनाता हुआ ये नज़र आ रहा है, वहां से नीचे टूटने का नाम नहीं ले रहा है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि भैया Muthoot Finance में खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं और कंपनी के क्या फ्यूचर प्लान्स आपको यहां पर देखने को मिल सकते हैं। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Muthoot Finance एक हज़ार चौंतीस रुपये का शेयर है। बाजार में अच्छी तेज़ी ज़रूर थी आज के दिन में, लेकिन उसके बावजूद भी Muthoot Finance में वो तेज़ी देखने को नहीं मिली। इवन देखा जाए तो ये टूट गया था धीरे धीरे, थोड़ी बहुत ही सही, लेकिन रिकवरी दिखाई बाद में। लेकिन एक महीने में देखो तो जहां शुरू हुआ वहीं ख़त्म हो गया। बीच में बाउंस बैक की कोशिश भी करी, लेकिन वापस टूट के नीचे आ गया। और देखा जाए तो कोई बहुत बड़ा प्राइस रेंज पिछले एक महीने में नहीं बना है। अगर आप देखें तो एक सौ तीस रुपए के आसपास का लो है और जो हाई इसका बना था वो एक सौ साठ रुपए के आसपास का था। मतलब कि भैया हजार रुपए का जो शेयर है उसने एक महीने में तीस रुपए का भी प्राइस रेंज नहीं बनाया है। जो देखा जाए तो उतनी सही चीज नहीं है यहां पर, लेकिन फिर भी कह सकते हो कि एक अच्छा सपोर्ट जरूर बना रहा है इस लेवल पर। और एक साल में अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल में तीस प्रतिशत तक टूटा है और लगातार टूटता रहा है। लेकिन हजार रुपए का एक सपोर्ट नजर भी आता है। इससे पहले भी नौ सौ सत्तर तक गया जरूर था, बाउंस बैक कर दिया था इसने, बारह सौ पे आया, लेकिन दोबारा एक झटके में टूटा जब इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स आए और वो भी खराब रिजल्ट्स आए। ये तो बात हुई एक साल की, लेकिन अगर आप पांच साल पे नजर करेंगे तब तो भैया पैसा बना है यहाँ पर एक सौ ग्यारह, एक सौ बारह परसेंट का। देखेंगे तो बढ़िया रफ्तार देखने को मिली है। और ये जो गिरावट है ये मैं कहूँगा कि अब तक की पिछले पांच सालों की सबसे बड़ी गिरावट है। कोविड के वक्त भी ये टूटा जरूर था, साढ़े सात सौ से टूट कर आया था, छह सौ पे गया था, लेकिन इस बार की जो गिरावट है वो इसीलिए बड़ी है क्योंकि सत्रह सौ रुपये से ये हजार पे आया है, तो बहुत बड़ी गिरावट है ये। लेकिन बाउंस बैक करने के चांसेस ज़्यादा नज़र आते हैं लॉन्ग टर्म में। शॉर्ट टर्म थोड़ा सा मुश्किल भरा ज़रूर रह सकता है इनके लिए, लेकिन लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली चीज़ें बेहतर नज़र आ सकती है। लार्ज कैप शेयर है, फोर्टी टू थाउजेंड करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। और यहाँ पर अगर आप नज़र करें तो कंपनी के जो लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स थे वो खराब थे। आठ सौ उन्नीस करोड़ का मुनाफा था, जबकि पिछले क्वार्टर्स में इनका जो प्रॉफिट था वो हज़ार करोड़ के आसपास था। इवन पिछले साल के भी जून क्वार्टर में हज़ार करोड़ का मुनाफा था। इतना ही नहीं, कंपनी के रेवेन्यू में भी भयंकर गिरावट आई है।
दो हज़ार सात सौ अट्ठासी करोड़ का रेवेन्यू रहा जो पिछले साल तीन करोड़ का था, पिछले क्वार्टर में भी सॉरी तीन हज़ार करोड़ का था, पिछले क्वार्टर में भी तीन हज़ार करोड़ और पिछले साल के क्वार्टर में भी तीन हज़ार करोड़। मतलब देखा जाए तो पिछले साल से भी कंपेयर करो तो भी रेवेन्यू में गिरावट आई है, पिछले क्वार्टर से भी कंपेयर करो तो भी रेवेन्यू में गिरावट आई है। हालांकि प्रमोटर की अच्छी खासी होल्डिंग है, 73.37% की होल्डिंग है, 12.13% एफ आई के पास है, 8.32% म्यूचुअल फंड के पास है और 0.77 इंश्योरेंस कंपनी। एफ आई ने बिकवाली करी लेकिन फिर भी बहुत बड़ी होल्डिंग एफ आई के पास है और म्यूचुअल फंड और, और इंश्योरेंस कंपनी दोनों ने यहाँ पर खरीदारी करी है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। Muthoot Finance को लेकर अगर हम देखने की कोशिश करें तो भैया Muthoot Finance में आईसीआईसीआई डायरेक्ट की कमेंट्री है होल्ड करने की, एक हज़ार तीन सौ रुपये का टारगेट प्राइस है और सिर्फ 9% लोग ही है जो बेचने की बात कर रहे हैं, वरना हर कोई कह रहा है खरीदारी करो, खरीदारी करी है तो बने रहो। कंपनी के नतीजे अगर आप देखोगे रेवेन्यू तो लगातार इंक्रीजिंग मोड में है, लेकिन डेफिनेटली पहले क्वार्टर के रिजल्ट अच्छे नहीं थे। नेक्स्ट क्वार्टर में कंपनी के नतीजे अच्छे आने चाहिए, पहले क्वार्टर में जो झटका लगा है उसको कंपनसेट करना चाहिए। सेम चीज़ आपको प्रॉफिट में भी देखने को मिलेगी कि डेफिनेटली इंक्रीजिंग मोड है, लेकिन पहले क्वार्टर के रिजल्ट्स देखेंगे तो वो अच्छे तो नहीं थे इसको अगर हम कंपेयर करें फाइनेंशियल ईयर 2022 के क्वार्टर से। यहाँ पर डिविडेंड की भी बात करें तो भैया कंपनी जो है वो 2022 में 20 रुपए का डिविडेंड पे किया, 21 में भी 20 रुपए का किया था, उससे पहले 15 रुपए का किया था। तो डेफिनेटली कह सकते हो कि डिविडेंड अच्छा पे कर रहा है। जहां तक बात है इनके बोनसेस की, तो हालांकि बोनस की हिस्ट्री अवेलेबल नहीं, लेकिन, लेकिन एक बड़ी अनाउंसमेंट जो है वो आज नहीं तो कल यहां पर हो सकती है। और हालांकि पिछले 2 सालों से कंपनी ने पहले भी अनाउंस किया था, लेकिन बाद में किसी वजह से इस फैसले को वापस ले लिया गया और वापस लेने से मतलब है कि डीले कर दिया गया, ठीक है कि चलो भैया ठीक है पोस्टपोन करते हैं हम। और वो ये था कि एक शेयर के बदले 10 शेयर बन जाए, मतलब मानो कि 1000 रुपए का शेयर है और सीधा यहाँ पर भैया हो जाएगा स्प्लिट। तो यही बात होगी यहाँ पर कि हर 1000 शेयर के बदले, मतलब हर एक शेयर के बदले आपको 10 शेयर मिलेंगे, आपके पास 100 शेयर होंगे तो वो सीधे बन जाएंगे 1000। लेकिन उसी तरीके से प्राइस भी आपको वेरी नजर आएगा, मतलब कि भैया अगर एक शेयर का 10 शेयर बन जाता है तो 1000 रुपए का प्राइस 100 रुपए का भी हो जाएगा। लेकिन डेफिनेटली ये चीज़, अ, लंबे समय से पेंडिंग है यहाँ पर और अभी तक इसको लेकर कोई अपडेट नहीं आई है। लेकिन जिस तरीके से पिछले कुछ कंपनियों में अगर आप देखोगे तो एक के बाद एक बोनस को लेकर हो या फिर भैया डीमर्ज को लेकर हो, अनाउंसमेंट देखने को मिली है। मुझे लगता है कि शायद बहुत जल्दी Muthoot Finance को लेकर भी ऐसी कोई अनाउंसमेंट आ सकती है, क्योंकि जाहिर सी बात है 1000 रुपए का शेयर और 100 रुपए का शेयर कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि हाँ एक साइकोलॉजिकल तरीके से इम्पैक्ट डालता जरूर है। जैसे कि टाटा स्टील ने जो चीज़ करी, 1000 रुपए का शेयर था, एक का 10 बना दिया और 100 रुपए पर ट्रेड कर रहा है वो। आने वाले दौर में हो सकता है कि Muthoot Finance भी ऐसा करेगा। हालांकि अनाउंसमेंट करी थी पहले उन्होंने, लेकिन बाद में अपने इस फैसले को उन्होंने पोस्टपोन किया है और लंबे समय से पोस्टपोन होता आ रहा है। कब होगा कहना मुश्किल है, लेकिन आज नहीं तो कल ये चीज़ होगी ज़रूर यहाँ पर भी।
तो नज़र होनी चाहिए यहाँ पर। और अगेन खरीदारी करने का सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, बेहतरीन डिविडेंड पे करे, लॉन्ग टर्म में बैंक एफडी से भी अच्छा पैसा बना है, करंट प्राइस भी कम है और सस्ता भी है। दस का इसका पी है, सेक्टर पी इक्कीस का है, सिक्सटी थ्री परसेंट एनालिस्ट जो है वो खरीदारी करने की बात कर रहे हैं और होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी खासी हमें देखने को मिल रही है प्रमोटर से लेकर बड़े बड़े फंड हाउसेस के पास। और रिटेल वालों के पास ज़्यादा क्वांटिटी है ही नहीं, two point seven seven percent की छोटी सी होल्डिंग ही रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है। ज़्यादातर क्वांटिटी जो है वो प्रमोटर के पास है और एक भी प्रमोटर का शेयर गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड, डोमेस्टिक और इंस्टीट्यूशन और एफआईएस के पास भी काफ़ी बड़ी क्वांटिटी यहाँ पर देखने को मिल रही है। ओवरऑल Muthoot Finance को लेकर मैं इतना ही कहूँगा कि देखो कंपनी जो है डेफिनेटली इनके रिजल्ट्स अच्छे नहीं थे, लेकिन धीरे धीरे कंपनी के रिजल्ट्स बेहतर हो सकते हैं। इनको आरबीआई से भी अप्रूवल मिल चुका है और ब्रांचेस ओपन करने को लेकर, और आने वाले दिनों में Muthoot Finance और अलग अलग जगहों पर अपनी ब्रांचेस ओपन करेंगे और तो और लोगों को लोन देने के लिए काफ़ी सारी जहमत भी कर रहे हैं और कहीं ना कहीं अपनी इस ऑर्डर बुक को बढ़ाने की कोशिश भी करेंगे Muthoot Finance. तो यही कहूँगा कि खरीदारी करी है तो बने रहिए और हज़ार रुपये का एक अच्छा सपोर्ट नज़र आता है, जब तक वो सपोर्ट इंटैक्ट है आप यहाँ पर बने रह सकते हैं। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं और अगर कभी भी थोड़ी बहुत भी गिरावट आती है तो नीचे के लेवल पर खरीदारी या एवरेज के मौके भी बन सकते हैं। इसके अलावा दो और कंपनियां हैं, एक है मुथूट सॉरी मणप्पुरम फाइनेंस, सौ रुपए का शेयर है मणप्पुरम फाइनेंस का, और एल एन टी फाइनेंस अस्सी रुपए का शेयर है। और दोनों ही देखा जाए तो भैया काफ़ी ज़्यादा पिटे हुए शेयर्स हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इनके ऊपर वीडियो लेकर आऊँ तो जिस किसी के ऊपर आपको वीडियो चाहिए कमेंट में उसका नाम लिखिएगा, जिसकी सबसे ज़्यादा कमेंट होगी अगला वीडियो उसी पर होगा। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Muthoot Finance के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.